हेलो दोस्तों राधे राधे हरे कृष्णा तो आज मैं आप सब के साथ आपने ठाकुजी राधरानी का शिंगार मैंने कैसे किया मकर सक्रांती पे लोडी का शिंगार जो कहते हैं तो उसका शिंगार क्यों स्पेशल भी है तो मैंने सोचा क्यों आप सब के साथ थोड़ा सा ड द्रेस पहनाई है क्योंकि वैसे तो आप पहले ये शिंगार दर्शन देख चुके हो पर मैं ये वीडियो इसलिए बना के आप सब के साथ शेयर करने जा रही हूं ताकि आपको पता चले हमारी लोडी और मकसक रांती पे श्पेशल ड्रेस क्यों पहनाई जाती है तो जैसे कि अभी तो आप मेरे ठाकु जी के सनान के दर्शन कर रहे हैं उनके चरनों के दर्शन कर रहे हैं तो उनके चरनों को मैंने अच्छे से उनको नहला दुला कि अपने ठाकु जी अपने रडला को त्यार करने जा रही हूं तो जो इस वीडियो में मैं आप सब के साथ शेयर करन बीच बीच में हम भजन का आनन भी लेते रहेंगे और साथ साथ मैं आपको अपने ठाकुजी रादारानी का शिंगार मैंने कैसे किया है वो भी सब आपको डिटेल में बताती जाओंगी और साथ में ये भी हम बीच बीच में चर्चा करेंगे कि मैंने अपने ठाकु जी रादारानी की ड्रेस कैसे त्यार की और उसमें क्या-क्या भाव थे मेरे ठाकु जी के लिए जो मैंने ड्रेस त्यार की है तो चलिए तो सबसे पहले हम अपने ठाकु जी का शिंगार करते हैं फिर हमारी लाड़ो प्यारी हमारी शामा प्यारी का शिंगार करेंगे तो देखते हैं हमारी शामा प्यारी और हमारे ठाकु जी हमारे लला इस बार मकस क्रांती पे लोडी पे कैसा शिंगार करवाते है तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे ठाकु जी ने आप सबके बिहारी जी ने वाइट कलर को मैंने उनको कुर्टा पहनाया है और ये है उनकी धोती तो जो धोती है देखिए जो श्पेशली धोती है हमारी वो मैंने वाइट कलर का एक सिल्क का कपड़ा लिया था उस पे जो मैंने बोर्डर बनाया है वो कोई लेस नहीं है क्योंकि देखिए लोडी का जो तोहार है हमारा पंजाबियों का तोहार है पर लोडी थोड़ा सा मैं पंजाब साइड से भी बिलोंग करती हूँ तो इसलिए लोडी का तुहार जो है पंजाब साइड जादे फेमस मनाया जाता है जैसे कोई हमारे घर में नया मनना में मानाता है जा नई शादी होती है न कुछ भी नई चीज होती है तो हम लोडी का फ इसमें फुलकारी जुरूरूर हमें नई नवेली जो दुलन होती है उनको हम सजे नए जोडे को फुलकारी जुरूर भेट करते हैं तो देखे उसी भाव से मैंने ये अपने ठाकुजी राधरानी का जो शिंगार मैंने किया है और जो उनकी ड्रेस बनाई है वो especially फुलकारी के उपर ही ड्रेस बनाई है तो अभी जो आप मेरे अपने ठाकुजी को धोती पेना रही हो उसमें जो बोर्डर लगा हुआ है वो फुलकारी का बोर्डर लगा हुआ है फुलकारी means एक फुलकारी जैसे एक दुपत्टा आता है, मार्केट में बहुत एजली अवेलेवल हो जाता है, तो मैंने उस दुपत्टे से अपनी राधरानी और ठाकुजी की ड्रेस त्यार की है, तो दिखिए, ये हमारे ठाकुजी ने धोती धारन कर ली है, किते सुन्दर हमारे शाम सुन्दर लग रहे हैं, उनकी मुख की शोबा और उनकी मुख की मुस्कान तो बहुत प्यारी लग रही है, साथ में ये मैंने मैचिंग का, उनकी प्यारा सा दुपत्टा फुलकारी का ही रखा है, क्योंकि इसमें मैंने कुछ एक्स्ट्रा कोई अलग से कोई और कंट्रास मैच नहीं किया, क्योंकि मुझे फुलकारी की ही ड्रस बनानी थी अपने ठाकुची अपनी राधारानी के लिए, तो इसलिए श्पेशली ये ड्रस सीरफ मैंने फुलकारी के दुपत्टे से ही बनाई है, पंजाबियों में अगर हम बोले तो इसको फुलकारी बो बहुत सुंदर सुंदर फुलकारी मिलती है, बहुत हैवी फुलकारी मिलती है, तो उसी से मैंने अपने ठाकुची के लिए ड्रस त्यार की थी, तो देखिए सबसे पहले मैंने अपने ठाकुची को धोती पहना दिया है, उनको सुंदर सा कुर्टा पहनाया है, और साथ में ब्लाउश भी पेना दिया है और दूपट्टा भी दे दिया है जो कि सारा मैंने फुलकारी से एक दूपट्टे से ही ड्रस बनाई है इसमें सिरफ मैंने प्लेन ये सिलक का वाय क्रीम कलर का कपड़ा लिया था थोड़ा सा बस इसके हिलावा मैंने पूरे एक दूपट्टे से अपने ठाकुर जी की राधरानी की डुरस बनाई है और इसी के साथ अब हम अपने ठाकुर जी को थोड़ी सी प्यारी सी ज्वल्री धारन कराएंगे ज्वल्री से उनके सुंदर से शिंगार जो की हमारे प्रभू बहुत प्यारे लगते हैं बिना शिंगार की है, तो हमारे ठाकुर जी का शिंगार धूरा है, तो ये अभी मैंने कमर बंद ली है, ये कमर बंद स्टोन की है, तो व्यासे तो ये नेकलेस है, नेकलेस को आप कमर बंद में भी पहना सकते हैं, और हातों में भी और गले के हार में भी, वो आपकी इच्छा पे और आपके भाव पर डिपेंड करता है कैसे भी पहना सकते हैं और अब मैंने अपने ठाकुर जी को देखिए अपने उनके सीर पे मैंने एक अलग से कपड़ा बांदा है वो इसलिए बांदा है क्योंकि उनको थोड़ा सा जो पिंस वगरा हम लगाते हैं डेकुरेशन करते उनके बालों में तो वो उनको चुबे ना इसलिए लगे ना उनके सीट पे तो इस तरह से मैंने उनको केश पहना दिया है अब केश के ऊपर हम अपने ठाकुर जी के अपनी राद शाम सुंदर के सुंदर सी प्यारी सी पगड़ी बांदने की कोशिश करेंगे तो मैंने उसको मैंने बांद दिया है और अगर आप क्लियर ली देखेंगे तो उसको मैंने बीच से मतलब ठाकुजी के सीर पे बीच में आधा दुपटा हमारे राइट साइड आधा दुपटा हमारा लेफ्ट साइड रखने के बाद उसको ट्विस करते होए हम उनको धीरे-धीरे क बांदेंगे पगड़ी को एक बार थोड़ा सा लगता है कि मुश्कीले पगड़ी बांदने में पर जब हम धीरे-धीरे अपने ठाकुजी को पगड़ी बांते चले जाएंगे तो हमें असानी से उनकी पगड़ी बांदनी भी आ जाएंगी बाकी देखिए अपने जब कीपा होती है तो सब कुछ ही आ जाता है उनकी कीपा से सब कुछ संभव होता चला जाता है मुझे भी नहीं आती थी अपने ठाकुजे की पगड़ी बाननी उनके आशिवास से उनकी कीपा से पगड़ी बानना भी मैं भी सीख गई हूँ और आप सब भी सीख जाएंगे, धीरे धीरे अपने प्रभू का खुछ से शिंगार करना स्टार्ट कीजिए, उनकी सेवा करनी स्टार्ट कीजिए, मन में जैसे जैसे भाब बढ़ता चला जाएगा, वैसे वैसे प्रभू की सेवा भी होती चली जाएगी, तो देखिए, इस तरीके से मैंने अपने ठाकु जी को बहुत सुन्दर सी और प्यारी सी पगड़ी बांदी है, और इसी के साथ मैंने उनको जो मैचिंग की है, वो भी मैंने फुलकारी की ही मैचिंग की है, क्योंकि फुलकारी की ही मैंने अपने ठाकु जी को पगड़ी बांदी है, उससे क् उनका शिंगार बहुत सुन्दर से निकल के आई तो इस तरीके से देखें मैंने अपने ठाकु जी के सिर पे पूरे अच्छे से फुलकारी के दुपटे से उनको पगडी बांदी है भाकी फिर उसके बाद हम अपने ठाकु जी को दीरे दीरे सजाते चले जाएंगे वो आप पे निर्बर करता है अपने ठाकु जी को फैन लगा सकते हैं कलगी लगा सकते हैं मौर पंक लगा सकते हैं सुन्दर सुन्दर जुवेलरी से भी उनकी पगडी को आप सजा सकते हैं वो आप पर DEPEND करता है जैसे जैसे आईडियास कहते आते चले जाते हैं और प्रभु अपनो आपको प्रेना देते जाते हैं तो वैसे वैसे आप अपने प्रभु का SHINGAR भी करते चले जाते हैं तो देखे इस तरीके से मैंने अपने ठाकु जी को बहुत सुन्दर तरीके से पगड़ी बांदी है और जो हमारे बेबी पिन होती है क्योंकि मैंने देखू के नीचे भी एक पटका बांदा है एक तरह पगड़ी बांदी है जिसे कि प्रभू को मेरे ठाकुजी को वो पिन चुबेना और असानी से पगड़ी सीर पे टिक जाती है अब देखे ये एक अलग से मैंने पटका लिया है उसको मैंने ट्विस करके एक फैन का अकार देखे ठाकुजी के बिहारी जी के सीर पे लगाया है जो कि एक हमारी कलगी का रूप भी दे रहा है और फैन का रूप भी दे रहा है तो देखे कि ते सुन्दर त्रीके से हमारे ठ कलगी लग गई है तो इससे क्या होता है कि हमें अपने ठाकुजी को जब हम कलगी लगाते हैं अलग ही उनके चेहरे पे जो मुस्कान होती है बहुत सुंदर सा भाव जो होता है यह कहले कि ऐसा लगता कि बस अभी प्रभू बोल पड़ेंगे इतना सुंदर मुक्त से उनके श का जढ़ा है कि बसकान करें गई है कैसे होता है कि रल पाव जाता कि अपने प्रभू को आप और वह कशा होते हैं साइसी सआसे भी कम पड़ आए ते प्रभू बेंगे लेडना में तो बाल कत्रा तो यह कह लिजीए मुझे बहुत थोड़ा सा वेट करना पड़ा کیونकि मैं ने यह नहीं नहीं रखोना से बाल कत्रा में में थाकूझी के ला और मैंने ठाकूझी चाहन्ति पर लगा से लगी पर तो देखे बाकी के जो मौर पंक है वो मैंने थोड़ा सा इस पार जो उनकी पगडी थी मैंने सारी पगडी उनके मौर पंकों से ही सजाई थी इस पार मैंने उन पे कोई भी ज्वेलरी कुछ भी एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगाया सारी पगडी जितने बाद जितने भी कहते है ना कि मेरे पास attachment थे मेरे पास more punk थे मैंने अपने ठाको जी को इस बार उनके पूरा more punk का more punk के पगडी का शिंगार किया था तो जिससे कि उनकी पगडी कहते ना बहुत सुंदर निकल के आई थी बहुत सुंदर वो लग रहे थे मेरे ठाको जी और बहुत प्यारे लग रहे है ऐसा लग रहा कि बस उनको निहारते रहें निहारते रहें निहारते रहें बहुत प्यारे लग रहे हैं तो आप सब को भी मेरे ठाकुजी कैसे लग रहे हैं उनको कमेंट करके जुरू बताईएगा तो कि मुझे भी देखें इंतजार रहता है जब आप लोग बताते हैं मेरे हमारे ब्यारी जी कितने प्यारे लग रहे हैं उन पे ये शिंगार कितने सुन्दर लग रहा है तो हमें भी इस कमेंट का इंतजार रहता है कि कोई तो हमारे प्रभू की तारिफ करें कोई तो हमारे प्रबु को निहार के ये बोले कि आज हमारे प्रबु कितने प्यारे लग रहे है आज उन्हों ने ये वस्त्र धारन की है तो कितने सुन्दर लग रहे है तो देखे इस तरीके से हमने अपने ठाकुजी को उनकी जो पगडी थी सिरफ इस बार मैंने उनके मौर पंखों से ही उनकी पगडी को सजाया था कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं था और साथ में ये जो अलग से मैंने मौर पंख लगाया है मतलब वो जुमका है हमारी राधरानी का उसको मैंने अलग से एक टीके की तरह लगाया जिसमें भी मोरपंख नजरा रहा है, क्योंकि जब मैं उनकी पगड़ी, जब कहते हैं, मैं सजा रही हूँ, तो मन में भाव आता रहता ना, कि यह लगाना है, वो लगाना है, तो फिर इस बार यह भाव आ रहा है, कि बस पूरी पगड़ी उनकी मोरपंखों से ही सजाओंगी उनको हास्तों में कंगन पेनाने हैं और सबसे स्पेशली चीज जो कभी नहीं भूलनी चाहिए हर भक्त को क्योंकि कहते हैं हमारे बच्चे को अगर नजर लगती है हमें भी नजर लगती है तो हमारे बिहारी जी को भी नजर लगती है तो नजर लगने ना लगे उनको क्योंक नजरिये जरूर पहनाने चाहिए जैसे एक माँ अपने बच्चे को नजरिये जरूर पहनाती है वैसे अपने भिहारी जी को अपने ठाकु जी को भी नजरिये पहनाने चाहिए तो इसी के साथ साथ में मैंने अपने ठाकु जी के चरनों में उनको पाइल पहना रखी है और उ हमारे बिहारी जी को भी हमें 16 शिंगार करना होता है तो वो भी हमारे किसी से कम नहीं लगने चाहिए हमारी शामा प्यारी से हमारे ठाकुरागनी से हमारी राधा प्यारी से तो फुल शिंगार आप सब के सामने पेश है मेरे बिहारी जी का मेरे ठाकुर जी का आप सब को भी क जुरूर जुरूर बताईएगा दोस्तों क्योंकि हमें भी आप सब के कमेट का इंतजार रहता है जब तक आप बताएंगे नहीं तो हमें भी कैसे पता चलेगा तो अब हम आमारी शामा प्यारी के अब आप सब दर्शन कर रह रहे हैं तो दिखिए ये मेरी शामा प्यारी का प्यारा सा सुन्दर सा लेंगा है जो कि मैंने नीचे फुलकारी का बोर्डर दिया है उपर से क्रीम कलर का प्लेन ड्रेस रखा है और उनका ब्लाउज भी ऐसे रखा है ये छोटा सा सिंपल सा मेरी रादरानी का लेंगा है और मैंने उन का थोड़ा सा कुछ भी हैवी शिंगार नहीं किया है बहुत सिंपल सा सरधारन सा अपनी शामा प्यारी का शिंगार किया है क्योंकि यह होता है कि हम कभी कभी हैवी शिंगार करते हैं तो हमारी शामा प्यारी थोड़ा सा लाइट शिंगार करवाती है कभी वो हैवी शिंगार करवराती है तो वो सब तो इनी के ऊपर depend करता है और साथ में मैंने ठाकूर जी की तरह सेम इनको भी कमर बंद लगाया है क्योगि ये दोनों हार थे तो मैंने अपने दोनों ठाकूर जी रादरानी के लिए लिए थे और ये है मेरी शामा प्यारी का मंगल सुतर बिना मंगल सुतर के हर सुहागन सेस्टी का शिंगार अधूरा रहता है तो अपनी शामा प्यारी को मंगल सुतर जरूर पहनाईएगा और साथ में ये है मेरी शामा प्यारी का दुपटा जो कि मैं पहनती है यह क्रीम वाला दुपटा मैंने अपनी शामा प्यारी के लिए अलग से इस ड्रेस पे पहनाया था और अब हम अपनी रादा प्यारी अपनी लादो रानी को केश धारन कराएंगे तो जैसे कि मैंने अपनी शामा प्यारी को केश पहना दिये हैं उनके बालो को थोड़ा सा हम टाइट करते हुए उनको अच्छे से सेट कर लेंगे बालो को क्योंकि जब तक हम अपनी रादा रानी के बालो को set नहीं करेंगे तब तक उन पे hairstyle नहीं हो पाता है तो यह है उनकी एक चोटी जो कि मैंने अलग से उनको पीछे से बालो के साथ अच्छे से उनको बांद के आगे की तरफ पिन से टिक करके अच्छे से लगा दिया है ताकि हमारी रादा रानी की चोटी ही लेना तो बागी के जो बाल होते हैं forehead पे जो आगे आ जाते हैं उसको भी हम set कर लेंगे और ये है हमारी शामा प्यारी का मांग्ती का मांग्ती का कैसा है देखिए ये पूरा अटैज्च था कुछ भी इसमें अलग से मुझे नहीं करना पड़ा बहुत प्यारा मांग्ती का है और मे को अपने आपनी और चोटी ली है जो मैंने अपनी राड़ारानी के सीर पर लगाई है क्योंकि इसे अलग चोटी लगाने से Pack다가 फेता है फेयरे यह है थोड़े से कर्ल जो मैंने अपनी राधा रानी को अपने शामा प्यारी को कर्स लगाए है अलग से जिससे कि थोड़ा सा लुक और सुन्दर लगे मेरी शामा प्यारी का और यह है एक नैकलेस जो कि आप ओलेडी मेरे पहले वाले किसी भी शिकार में देख रहे हैं तो कि यह दूपटा है मैंने हलका सा उनके हाथों से गुमा कि उनको अलग से लगा दिया है जिससे कि वो दूपटा उनके बालों में या किसी भी चीज में उलजहेना और यह है फुलकारी specially ये फुलकारी हमारी नवी नवेली दुलन को उड़ाई जाती है तो इसलिए लोडी पे ये special फुलकारी का शिंगार जुरूर होता है जो भी हमारा नया विवाहित जोड़ा होता है उनको दिया जाता है तो ये लोडी जो है मेरी रादरानी की पहली लोडी थी तो मैंने अपनी रादरानी के लिए इसलिए ये श्पेशल फुलकारी की ड्रस बनाई थी और उनको फुलकारी का ही दूपटा उनको दिया था अपनी शामाप्यारी को लाडो को तो साथ में ये मैंने चूडियां उनको पहनाई है तो चूडियां जो कि मेरी शामा प्यारी को बहुत प्रिये है क्योंकि बिना चूडियां और मिना बिच्छुएं बिना मंगल सुतर और जुएलरी के बिना हमारी हर सुहागन सिस्ट्री का हमारी शामा प्यारी का शिंगार दूरा है तो उनको शिंगार इन सब चीजों से जरूर करना चाहिए और इस में भी मैं ये बोलूँगी हमारी शामा प्यारी बहुत प्यारी लगती है और ठाकुजी से भी बहुत प्यारी है हमारी शामा प्यारी तो उनको किसी की नजर ना लगे तो अपनी लाड़ो को भी अ लाकि उनको हर बूरी नजर से बचाया जा सकी वैसे तो उनको किसी की नजर नहीं लग सकती है क्योंकि वो तो सब को बचाते हैं तो फिर भी एक भाव होता है ना तो हमने अपने शाम मैंने अपनी लाडो को नजरिये पहनाई है रात में उनको उंगूठी पहनाई है और उसरे हातों पर आशिवाले हाट पर उनको पहनाया है साथ में उनको एक अंगन पहनाएंगे जिसे कि हमारी शामा प्यारी के हाथ बहुत प्यारे लगे बहुत सुंतर लगे कि जब भी आप उनको देखें तो बस यह लगे कि हमारी शामा प्यारी हमें आशिवा दे रही है और मुस्कुराई जारी है हमारे सामने, बस हमें और निहारती रहे और हम अपनी शामा प्यारी को निहारते रहे, तो इस तरह के से अब अपनी शामा प्यारी को, अपनी लाड़ो को, हमारी रादरानी को हम एरिंग्स पहनाएंगे, ये earrings मेरे जो हमारी शामा प्यारी ने सीर पे जो necklace धारंग किया है चंदरिका के रूप में वो ही earrings हम मैंने उनको पहनाए है साइड में हम अपनी लाड़ो को चोटा सा फूल उनके सीर पे लगा देंगे और मैंने कुछ flowers उनके हाथ में पकटाए है जिसे कि उनका दिखिया हाथ पकटने का जो style होता ना बहुत सुन्दर लगता है क्योंकि मुझे खाली हाथ अच्छा नहीं लगता अपनी लाड़ो का और अब हम अपनी लाड़ो को मेरी शामा प्यारी को फुलकारी दे देंगे बिना फुलकारी के ये शिंगार और ये लोडी ये मकर सिक्रांती अधूरी थी इसलिए मैंने अपनी रादरानी को फुलकारी की ड्रस बनाई थी अब वैसे आप सब समझी गए होंगे कि मैंने फुलकारी की ड्रेस क्यूं बनाई थी अपनी शामा प्यारी अपने ठाकुर जी के लिए और इसी के साथ मेरी राधरानी त्यार हो चुकी है आप सब उनके सुन्दर सुन्दर दर्शन भी कर रहे हैं तो आप सब को मेरी शामा प्यारी कैसी लगी कैसी उनका शिंगार लगा है तो कमेंट करके जूर बताईएगा और ये फुलकारी की ड्रेस आपको कैसी लगी है कैसी उनकी जो च्छवी त्यार हुई है वो कैसी लगी है उनका लेंगा कैसा त्यार हुआ वो कैसा लगा, उनका शिंगार कैसा लगा, कमेंट करके जू बताईएगा दोस्तों, क्योंकि आप मुझे भी आप सब के दोस्तों का कमेंट का इंतजा रहता है, जब तक आप कमेंट करके नहीं बताएंगे, तो हमें भी कुछ-कुछ आइडियास नहीं आते हैं, तो थोड़ इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ, तो नेक्स शिंगार दर्शन पे जल्दी मिलेंगे, और चैलन को लाइक और सब्ट्राइब जरूर कीजिएगा, और प्लीज मेरे हर वीडियो को अच्छे से जरूर देखिएगा, जब तक प्रभू के आप दर्शन नहीं करे तब तक कोई फाइदा नहीं होगा वीडियोस देखने का, तो इसी के साथ सब को रादे रादे, हरे कृष्णा पूलों में सज रहे है, श्री बिन्रवन बिहारी पूलों में सज रहे है, श्री बिन्रवन बिहारी और संद सज रहे है, विश्य भानों के दुलारी पूलों में सज रहे है, श्री बिन्रवन बिहारी पूलों में सजी रही एड़ा सामो कट हाँ सिर पर रखा है किस अदा से करुना बरस रही है रही है करुना भरी ने खासे इन मौन बिक गई हूँ जब से छवी ने हारी पूलों में सजी रहे श्रीहिंद्रवन बिहारी पूलों में सजी रहे श्रीविंद्रवन बिहारी पूलों में सजी रहे के बैयां गले में डाले हो डाले जब दोनों मुस्कुराते सबको ही लगते प्यार हो प्यारे सबके ही मन को खाते इन दोनों पे मैं सदके की सदके इन दोनों पे में बारी पूलों में सजी रहे श्रीविंद्रवन बिहारी इन दोनों में सजी रहे इन दोनों में सजी रहे